एक पूर्व सीएम की पोती, नाम है प्रियंका, उसके तीन बच्चे हैं, नाम है अरुणा, अरवी और अद्विक। अरुणा 12 साल की थी और जो भाभी है उसका नाम प्रियंका है। मीडिया में जिस दिन sitapur में हत्याकांड हुआ उसमें लोगों ने बताया या तमाम जो पहली इन्फॉर्मेशन हम तक पहुंची उसमें ये कहा गया कि जिसने हत्या किया वो दरअसल बड़ा भाई था। लेकिन जैसे हमने इसकी जांच पड़ताल की तो हमें पता लगा कि दरअसल अनुराग बड़ा भाई है और छोटा भाई अजीत है, और अजीत अपनी भाभी प्रियंका से काफ़ी ज़्यादा जलन करता था। उसे लगता था कि भाभी प्रियंका उसके साथ बहुत ज़्यादा गलत कर रही है। अब ये जलन किस तरीके से काम करता है और इस जलन के पीछे की कहानी कैसे ये प-, पूरी स्क्रिप्ट तैयार होती है, चलिए समझते हैं। दरअसल जो अनुराग है वो घर का बड़ा बेटा था, उसकी शादी होती है प्रियंका से। अनुराग और जो अजीत जो छोटा भाई, दोनों को पढ़ाया लिखाया जाता है उनके पिता द्वारा। अब पिता खुद एक ज़मींदार, बहुत अमीर हैं, पैसे वाले हैं, तो दोनों की पढ़ाई में कोई कमी नहीं रखी जाती है। अब घर का बड़ा बेटा अनुराग अपने पिता के साथ खेती करने के लिए उनके साथ जुड़ जाता है और खेती करते करते वो हर एक गुण सीख लेता है जिससे खेती अच्छी हो सकती है। दूसरी ओर जो छोटा भाई अजीत है उसे खेती में दिलचस्पी नहीं थी। उसे लग रहा था कि खेती में बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, उतनी इनकम नहीं होती है, तो इसके बजाय क्यों ना नौकरी किया जाए। अब यही कोशिश उसे 2018 में एक सरकारी टीचर के रूप में उसको नौकरी दिलवा दी जाती है। अब कहानी यहीं से शुरू होती है। जो अनुराग है वो पिता के साथ खेती करते करते गुण तो सीख चुका था, अब उसकी शादी की बारी थी। शादी उसकी एक प्रियंका नाम की लड़की से होती है। प्रियंका बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी है, आ, नौकरी करना उसे पसंद भी है, और जो उसकी फैमिली बैकग्राउंड है जिसमें पता लगा कि जो एक पूर्व सीएम की पोती है और जो उनका मामा है वो भी कोई यूपी सरकार में मंत्री हैं। अब शादी होने के बाद प्रियंका ने एक लखनऊ में गोमती नगर इलाका है, काफ़ी पॉश इलाका है, उस इलाके में 1 करोड़ का फ्लैट लिया और उस फ्लैट में तमाम सुविधाएं थी जिससे एक परिवार हंसी खुशी वहां रह सकता था। बहुत ज़्यादा पैसे थे। दूसरी ओर जो अजीत है, अजीत की फैमिली बैकग्राउंड की बात करें तो अजीत की जो बीवी है, विभा नाम है, वो एक मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं। जो अजीत की आ, बात करें, जो अजीत के ससुराल वाले हैं, उसमें जो उनका जो साला है वो एक अस्पताल में कर्मचारी है और बेहद ही कोई ऐसा अमीर बैकग्राउंड नहीं था। अब अजीत जो उस घर में रह-, रहता था उसे लगता था कि ये जो भैया है और भाभी हैं ये बहुत ज़्यादा इनकी लाइफस्टाइल चेंज हो चुकी है, ये अक्सर लखनऊ में रहते हैं और हफ्ते में एक या दो बार घर में आते हैं और घर में आने के बाद भी इन्हें बहुत ज़्यादा प्यार किया जाता है पिता द्वारा, माँ, माँ के द्वारा भी।
अब ये जो जलन वाली चीज़ें थी, क्योंकि वो देख रहा था कि उसकी जो ज़िंदगी है वो कुछ ज़्यादा बदलाव उसमें हो नहीं रहे थे और जो भैया की ज़िंदगी है उसमें धड़ल्ले से बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें हो रही थी, उनकी फैमिली बैकग्राउंड अच्छा हो चुका था, उनका लिविंग स्टैंडर्ड अजीत के मुकाबले बहुत ज़्यादा अच्छा हो चुका था। क्योंकि जो अजीत की जो बीवी थी, माफ़ कीजिएगा, जो अनुराग की जो बीवी थी प्रियंका, वो एक इंश्योरेंस कंपनी में बतौर काम भी करती थी, तो वहाँ से भी इनकम अच्छी खासी होती थी। खुद जो प्रियंका है, जो अनुराग की बीवी है, उसके पास अपनी एक पर्सनल कार भी थी। और यहाँ अजीत की बात करें तो अजीत के पास कोई इतनी महँगी गाड़ी भी नहीं थी। अजीत अब गांव में ही उसने एक ज़मीन लेकर घर बनवाने की कोशिश की, उसने बैंक से लोन भी लिया और लोन के लिए वो हर महीने ईएमआई भी चुकाता था। पिछले दो सालों से जो आप तस्वीरें देख रहे हैं, ये छोटे भाई अजीत या कहे कातिल अजीत की उस घर की तस्वीरें हैं। पिछले दो सालों से ये इस घर को बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अब तक ये घर पूरा नहीं हो पाया है। दूसरी ओर जो बड़ा भाई है, जिसकी उसने हत्या कर दी है पूरे परिवार की, उनका परिवार बहुत ज़्यादा अच्छा कर रहा था ज़िंदगी में, जिससे लेकर अक्सर अजीत को दिक्कतें हो रही थी। अब कहानी यहाँ से शुरू होती है। जलन, ईर्ष्या और ये देखना कि ज़िंदगी में वो बहुत ज़्यादा आगे निकल गया, इसे लेकर अजीत अक्सर परेशान रहता ही था। कहानी में Twist तब आता है जब आज से डेढ़ साल पहले जो पिता है उनकी मौत हो जाती है किसी का, किसी कारण की वजह से, जिसके बाद पहले तो मामला ठीक ठाक चलता है। अब पुश्तैनी रूप पे उन्हें 80 बीघा ज़मीन भी मिलती है। फिर एक रोज़ उनके घर में दस्तक दी जाती है। बैंक जो कर्मचारी आते आकर कहते हैं कि भैया आपके ऊपर 24 लाख रुपए का कर्ज है जो आपके पिता ने लिया है। अब आपके पिता तो स्वर्गवास हो चुके हैं, लेकिन इस 24 लाख को आपको चुकाना पड़ेगा। पहली नज़र में तो उन्हें लगता है कि अब तक ज़मीन मिली थी, ज़मीन जायदाद मिल चुका था, लेकिन ये 24 लाख रुपए रोन वाली बात ये पची नहीं। लेकिन बैंक कर्मचारी पूरी दलीलें लेके आए थे, कागजात लेके आए थे, जिसके बाद दोनों भाई समझते हैं और दोनों भाई पढ़े लिखे थे तो उन्हें ज़्यादा दिक्कतें भी नहीं हुई। लेकिन इसके बाद जैसी बैंक कर्मचारी वापस जाते हैं, जो छोटा भाई अजीत कहता है कि भैया आपकी खेती में जो पैसे हैं हम उसको बेचकर इस लोन को चुका देते हैं। अब याद रखिए, जिस वक्त बैंक कर्मचारी आए थे, अजीत का कहना है, जो छोटा भाई अजीत है, कातिल है, उसका कहना है कि भैया अनुराग ने तरबूज की खेती की थी, जिसकी जो मार्केट की कीमत थी वो थी 40 लाख रुपए। अब जैसे ही बैंक वालों ने 24 लाख रुपए मांगे, भैया अनुराग ने 40 लाख की जो तरबूज की खेती बेच बाच कर पहुंच गए लखनऊ। अब उनका कहना था, जो अजीत अजीत का कहना था कि अनुराग को उन्होंने कई बार समझाने की कोशिश की कि भैया पैसे दे देते हैं, जो पैसे यहाँ से आए हैं हम उस खेती के पैसे से लोन माफ़ हो जाएगा, बैंक वाले परेशान नहीं करेंगे। इसके बावजूद अजीत का कहना था कि अनुराग नहीं माना और अपनी बीवी के साथ लखनऊ चला गया। इसके बाद जो अजीत ने अपनी माताजी जो वृद्ध हैं सावित्री जी को, उनको समझाने की कोशिश की, भैया को आप समझाइए कि भैया आप पैसे दे दीजिए, जो खेती से पैसे आए हैं उससे लोन चुकाया जा सकता है। क्योंकि जो अजीत ने जो हाल ही में जो घर लिया था या जो घर बनवाने की कोशिश कर रहा था, वहाँ पर भी बैंक की ईएमआई जा रही थी और एक खुद सरकारी टीचर था, तो इसका कहना था कि इसके पास इतनी आमदनी नहीं है कि वो इतनी जल्दी 24 लाख रुपए दे दे। इसके बावजूद आ, वो कई बार उसने अपनी माताजी सावित्री से कहा कि भैया को समझाया जाए। अब क्योंकि हफ्ते में एक बार जो अनुराग, उसकी बीवी और तीन बच्चे लखनऊ से अपने गांव sitapur आते थे और वहाँ पर रहते थे। अब भैया को समझाने की कोशिश होती तो अनुराग कई बार मान भी जाता, लेकिन मानने के बावजूद भी अनुराग अजीत को पैसे नहीं दे रहा था, जिससे अजीत बैंक जाकर पैसे जमा करवाया करवा सके। अब इसके बावजूद भी कई बार बनाने की को ये सारी चीज़ें उसने पुलिस को बताई, जो मैं आपको सारी चीज़ें बता रहा हूँ। फिर अजीत ने अनुराग की बीवी यानी प्रियंका को भी कहा कि देखिए भाभी, हमें पैसे जमा करवा देने चाहिए, जो भी आमदनी हो रही है हम जितनी जल्दी इस पैसे को निपटाएंगे उतनी जल्दी हमारी ज़मीन पर हमारा कब्जा होगा, नहीं तो बैंक वाले कभी भी इसे कब्जा कर सकते हैं। प्रियंका ने एक दो बार सुना, लेकिन प्रियंका ने उसे बहुत ज़्यादा बेइज्जत किया, डांटा और कहा कि भैया आप तो खुद गांव में रहते हैं, आप इतनी हड़बड़ी क्यों कर रहे हैं, पैसे जो हैं दे दिए जाएंगे आराम से, आपको इतनी जल्दी क्या है। इधर अजीत परेशान था कि भैया मेरा घर बन रहा है, मैं ईएमआई दे रहा हूँ, मैं सरकारी टीचर हूँ, खेती तो मुझे आती नहीं है। खेती किसे आती थी? अनुराग जो बड़े भाई को। अब याद रखिए दोनों भाई हैं, एक भाई ने पढ़ाई लिखाई और खेती चुनी, एक भाई ने नौकरी चुनी। खेती से उसे 40 लाख रुपए का जो मुनाफा हुआ अनुराग को, जो सरकारी टीचर था उससे उससे जलन होने लगी। उसे लगा कि ये खेती करके भी इतने कमा रहे हैं, प्लस जो अनुराग बड़ा भाई था उसकी बीवी थी, एक अच्छी जगह कंपनी काम करती थी। तो दोनों एक जो जिस तरीके से अजीत अपने बड़े भाई को खेती की वो बहुत आम छोटी सी मानता था कि बहुत कै-, कैसा सा काम है, इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत है, कमाई कम है, लेकिन जैसे उसने देखा कि उसकी पूरी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत ज़्यादा हाई हो चुकी है और अजीत अभी भी अपनी ज़िंदगी में जूझ रहा है छोटी मोटी चीज़ों के लिए। इसके बाद अजीत फैसला करता है कि किसी ना किसी तरीके से ये जो प्रियंका है और जो इनकी, जो प्रियंका जिस तरीके से इन्होंने इसकी ज़िंदगी में बड़ा बदलाव लेके आए, क्योंकि प्रियंका एक अच्छे बैकग्राउंड से भी आती है, तो प्रियंका को ही रास्ते से हटा दिया जाए। इसके बाद जो अजीत, अब मैंने आपको प्रियंका के बारे, बारे में तो बता दिया, लेकिन अजीत की जो फैमिली है उसके बारे में भी जान लीजिए। अजीत की जो बीवी है विभा, अब तक साफ नहीं हो पाया है कि जो विभा है, जो अजीत की जो धर्मपत्नी है, क्या उस पूरे हत्याकांड में विभा शामिल थी कि नहीं थी, क्योंकि जो साक्ष्य सामने आए हैं उसमें यह पता लगा है कि विभा देर रात तक अपने पति अजीत से बातचीत कर रही थी। अक्सर होता है कि मियाँ बीवी रात को बातचीत करते हैं, खाना खाने के बाद हालचाल पूछ लेते हैं, क्योंकि विभा को पहले ही वो मायके भेज चुका था। उसके बाद विभा के अकाउंट से 4 लाख रुपए निकाले गए। अब ये 4 लाख रुपए क्या हथियार खरीदने के लिए, क्योंकि 315 बोर के कट्टे से गोली चलाई गई थी, उसके बाद कई सारी और चीज़ें ली गई थी, तो क्या 4 लाख रुपए जो निकाले गए थे विभा ने अपने पति से नहीं पूछा होगा कि अजीत तुम क्यों पैसे निकाल रहे हो, इस पैसों का क्या करोगे? इस पे भी पुलिस को डाउट है। और क्या हत्या वाली रोज़ विभा उस जगह मौजूद थी कि नहीं थी, इसके साक्ष्य भी जुटाए जा रहे हैं। खैर, यहाँ पर प्लानिंग ये बनी कि क्योंकि अजीत को पता था कि हफ्ते में एक रोज़ तो प्रियंका लखनऊ से sitapur तो आती है, तो उसने एक मेडिकल स्टोर से देर रात नींद की गोलियां ली। अब नींद की गोलियां लेकर वो रात के 8 बजे पहुंचा और घर में जो खिचड़ी बना था उस खिचड़ी में उसने आ, आ, पीस कर नींद की टैबलेट मिला दिया। लेकिन आ, किस्मत देखिए कि उस रात को किसी ने भी खिचड़ी को नहीं खाया सिवाय अनुराग बड़े भाई के। अनुराग को सादा भोजन पसंद था, तो जैसे ही गाँव आया उसने सबसे पहले खिचड़ी खाकर, अब क्योंकि खिचड़ी में नींद की गोली मिलाई गई थी तो नीचे ग्राउंड फ्लोर पर ही सो गया। बाकी पूरा परिवार रास्ते में पहले कुछ खा चुके थे तो उन्होंने खाना नहीं खाया। इसके बाद सब अपने अपने कमरे में चले जाते हैं। एसी वाला कमरा था, सबका दरवाज़ा बंद था और एसी ऑन हो चुका था। अब क्योंकि सबका दरवाज़ा बंद था तो दरवाज़ा खोल के हत्या करना थोड़ा सा टफ पड़ता। अब यहाँ पे अजीत ने देखा कि खाना तो सिर्फ अनुराग को छोड़कर किसी और ने खाया ही नहीं है। अब उसने प्लान बनाया कि अपने शिकार को बाहर कैसे बुलाया जाए। इसके बाद वो सिर्फ और सिर्फ प्रियंका की हत्या करने के इरादे से प्रियंका के घर में जो घर में जो एसी जाते हैं उसके तार को काट देता है। अब एसी का तार काटा गया, उसके बाद उमस जैसी बढ़ती है तो प्रियंका एक चारपाई जैसी नुमा चीज़ को लेकर फर्स्ट फ्लोर के बरामदे में आ जाती है, जहाँ पे फैन था वहाँ पर आकर वो सोने लगती है। अब रात के 3 बजे अजीत ऊपर चढ़ता है और प्रियंका से पूछता है कि आपको लोन के पैसे चुका देने चाहिए, जिसमें प्रियंका कहती है कि अभी शाम का ये रात हो रही है, देर रात हो रही है, तुम सुबह आओ, सुबह बात करते हैं। इसके बाद अजीत का गुस्सा इतना ज़्यादा बढ़ चुका था, उसने हथौड़े से कई वार किया और इस तरीके से वार किए कि उसे लग रहा था कि जो भाभी ने उसकी बेइज्जती की थी पहले और जिस तरीके से लिविंग स्टैंडर्ड उसका बहुत ज़्यादा हाई हो चुका था, वो पढ़ाई लिखाई कर कर सरकारी टीचर की नौकरी कर रहा है, फिर भी भैया की ज़िंदगी प्रियंका ने कुछ इस तरीके से बदली कि वो उनकी पूरी ज़िंदगी एक अलग ही लेवल पे पहुंच चुकी है और वो आज भी उनसे बहुत पीछे रह गया है। तो उसे लग रहा था कि अगर वो प्रियंका को रास्ते से हटा देगा तो उस तक कोई भी नहीं पहुंच सकता और जो भैया की ज़िंदगी, जो भैया पहले खेती करते थे, वो खेती में ही फंसे रह जाएंगे। अब एक एक हथौड़े से वो प्रियंका को मार रहा था, उसकी जान जैसे जैसे निकल रही थी उसे खुशी के एहसास हो रहा था। लेकिन गुस्सा इतना ज़्यादा भरा था कि उसे लगा कि हथौड़े से मार के क्या होगा। उसके बाद वो गोली मार देता है। अब जब तक वो हथौड़े से मार रहा था, गोली जब उसने चलाई तो पहली बार, क्योंकि सारे दरवाजे बंद थे, एसी वाले कमरे थे, तो आवाज़ ऐसी बाहर जाना बहुत कम आती है। फिर भी रात को जो अजीत की माताजी हैं, सावित्री हैं, वो बाहर आती हैं और उनको अंधेरे में पूछती है कि कौन है बाहर, क्या कर रहे हो बाहर, ये कैसी आवाज़ है। इसके बाद अजीत अपनी माँ को भी हथौड़े से मार मार कर लहूलुहान कर देता है और मौके पर ही उनकी माताजी की मौत हो जाती है। उसके बाद जैसे आप सबको कहानी पता है कि जो अजीत सीढ़ी के रास्ते नीचे जाता है, अपने भाई को मारता है, अपने उसका भाई उस वक्त नींद में था ही, बड़ा भाई नींद में था, तो सर पे गोली मार देता है। इसके बाद जो बड़ी बेटी, जो तीनों बच्चे एक साथ एक कमरे में सोए थे, वो आवाज़ सुनकर जैसी नीचे झांकती है तो पता लगता है कि पिता की तो हत्या हो चुकी है। वो रोते हुए नीचे आती है, नीचे आ ही रही होती है। जो अजीत पहले से ग्राउंड फ्लोर पर मौजूद था वो ऊपर जाता है और बड़ी जो बारह साल की बेटी है अरुणा, उससे गोली मारता है और गोली लगती है गले के यहाँ पे लगती है और पीछे से निकलते हुए फिर से जो पिता जिसकी मौत हो चुकी थी उस वो गोली उनके गाल के अंदर जाकर फंस जाती है और यही गोली एक आ, कहते हैं कि इस पूरे केस में टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। जिसके बाद ये फिर ऊपर जाता है, उसे लगता है कि मैंने जब इतने कत्ल कर ही डाले हैं तो बाकी बच्चे दो बच्चों को क्यों छोड़ना। उन दोनों बच्चों के हाथ पैर तोड़ता है, फिर सेकंड फ्लोर पर लेके जाता है। दोनों बच्चों को हाथ पैर तोड़ने के बाद नींद में थे छोटे बच्चे, उन्हें ऊपर से नीचे फेंकता है। फिर वो फर्स्ट फ्लोर पर आता है, फिर देखता है कि जो बड़ी बेटी है उसे पकड़कर खींचते हुए ऊपर सेकंड फ्लोर पर लेके जाता है, उसे भी नीचे फेंकता है। अब याद रखिए ये रात के तीन से लेकर सुबह पाँच बजे तक का ये पूरा वाक्य था। इसके बाद वो बाहर बैठ जाता है और जिसके बाद कहते हैं कि पड़ोस में रहने वाली जब मॉर्निंग वॉक के लिए निकल रही है तो उन्होंने देखा कि कुछ बच्चे जो छोटे बच्चे थे, दो दो बच्चों को उसे मारने की कोशिश की थी, जिनके हाथ पैर वो तोड़ चुका था, उनकी उंगलियां फड़फड़ा रही थी। तो उन्हें लगा कि शायद बच्चे जिंदा हो सकते हैं। और इन तीनों लाशों के बगल में बैठा था कौन? अजीत। अब अजीत यहाँ से ढोंग करना, नौटंकी करना या नाटक करना शुरू करता है कि देखिए बड़े भैया ने घर पर पूरे परिवार को नशे की हालत में मार डाला है, क्योंकि कल रात को वो अपनी बीवी से झगड़ा कर रहे थे और इस बार झगड़ा इतना बढ़ा कि उन्होंने पूरे घर में कत्ले आम मचा दिया। लेकिन जिस तरीके से जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आती है, पता लगता है कि जो अनुराग है, अनुराग के जो मुंह पर गोली फंस चुकी थी, जो गाल से होते हुए दांतों के बीच में फंसी थी, ये एक टर्निंग पॉइंट साबित होता है कि अगर कोई परिवार को मारने के बाद अपनी जान देने की कोशिश करेगा तो अपने आप को पहले गोली कैसे मार सकता है, और उसने गोली मारने की कोशिश भी की होगी तो इतने सामने से अगर उसने गोली मारी भी होगी तो आर पार तो होनी जाहिर सी बात है, मतलब गोली कहीं दूर से चलाई गई होगी। बड़ी बेटी जिसे गोली लगी थी उस पर गोली का कोई निशान नहीं था। तो पहला जो उसका मकसद था कि पहले सिर पर गोली मारकर उसे ख़त्म कर दिया जाए। इसके बाद जो अनुराग की ज़िंदगी में या अनुराग की ज़िंदगी ख़त्म करने में जिस गोली का किस्मत में ही नहीं था, वो गोली कहीं ना कहीं पूरे अजीत को इस पूरे केस में एक सेंटर पॉइंट पे लेकर आती है और पता लगता है कि इस पूरे हत्याकांड के पीछे अजीत ही था। और अजीत ने सिर्फ और सिर्फ अपनी भाभी, जो भाभी थी उनकी, जो एक माँ समान होती हैं, उनकी लिविंग स्टैंडर्ड को देखते हुए, उनकी शान शौकत देखते हुए कि उन्होंने एक करोड़ का फ्लैट ले लिया है, खेती से चालीस लाख रुपए की प्रॉफिट हो रहा है उसे, और उसके बावजूद जो चौबीस लाख रुपए का लोन था उसे देने में जो भैया और भाभी आनाकानी कर रहे हैं, कई बार समझाने की कोशिश की गई फिर भी वो नहीं मान रहे, और इसी वजह से उसने पूरे परिवार में मौत का तांडव रचा और पूरे परिवार को एक साथ ख़त्म कर डाला।